कि यदि ज़मीन बिक गया और IIT नहीं किया तो ना ज़मीन रहेगा और ना ही इसका IIT रहेगा। बोले कि एडवांस करने के लिए कोई एक पेपर सुपर स्ट्रॉन्ग करो, यानी काफ़ी डेप्थ में जाके पढ़ाई करो। यदि जेईई मेन करना हो तो दो पेपर को स्ट्रॉन्ग करो। तो ये कैसे हो सकता है कि जेईई मेन में पीछे रैंक आता है और एडवांस में आगे आ जाता है? बिल्कुल होता है, आज के टाइम में भी हो रहा है, लेकिन एक पेपर तो सुपर कर ही लीजिए। आप एक पेपर सुपर करते हैं, पक्का एडवांस आपका हो जाएगा। जॉब के तीन साल बाद फिर से वापस हम लोग मुंबई में मिले और अपनी मर्सिडीज से तीन दोस्त एक साथ मूवी देख रहे थे। उस मूवी में दिखाया गया था कि कुछ फ्रेंड लोग मुंबई से Goa ट्रिप पे जाते हैं बाई रोड। तो वो तीन दोस्त भी मिलकर एक सपना देखे कि काश एक दिन हम भी अपनी कार से, अपने मर्सिडीज़ से मुंबई से Goa ट्रिप पे जाएंगे। तो क्या ये सपना पूरा हुआ? आइए मैं आपको बताता हूँ। हाय एवरीवन, मेरा नाम Nitesh Vidyarthi है। मैं एक IIT ग्रेजुएट हूँ। IIT धनबाद से पेट्रोलियम इंजीनियरिंग में बीटेक किया हूँ। मैं बिहार के एक छोटे से गाँव श्रीपालपुर से बिलोंग करता हूँ। हमारा परिवार खेतीबाड़ी से जुड़ा हुआ है, किसान परिवार है। मेरी टेंथ तक की पढ़ाई उसी गांव से हुई। गांव के सरकारी हाई स्कूल से मेरी टेंथ तक की पढ़ाई हुई। मैं पढ़ने में थोड़ा एवरेज से एबव था, तो मैथ्स मेरे को बहुत अच्छा लगता था उस टाइम। तो हमारे सर बहुत अच्छे से मेहनत करते थे और बताते थे कि देखो तुम्हारा मैथ अच्छा है तो टेंथ के बाद एक एग्ज़ाम होता है जिसको IIT कहते हैं, उसको देना। हालांकि जो हमारे सर थे, हमारे टीचर थे, उनको भी पता नहीं था उस गाँव में कि IIT होता क्या है, पर उनको इतना पता था कि जिनका मैथ अच्छा होता है वो IIT का एग्ज़ाम देते हैं। तो मेरे दिमाग में उसी समय से ये बात आ गया कि IIT का कोई एग्ज़ाम है जो हमको देना है, क्योंकि मैथ मेरा अच्छा है इसीलिए देना, इंजीनियर किस लिए बनना ये पता नहीं था, लेकिन मैथ अच्छा है इसलिए हमको IIT देना है। तो दिमाग में एक बात आ गया। फिर अब टेंथ का एग्ज़ाम दिए तो टेंथ में अपने स्कूल से हम टॉप किए और मैथ में मेरा 99% मार्क्स आया। उसके बाद अब बारी था पटना में जाकर, शहर में जाकर कोचिंग करना और रहना वहाँ। लेकिन जो लोग खेती बाड़ी करते हैं उनके पास इतना सेविंग नहीं होता है कि वो पैसे से भेज सकें। तो फिर पापा डिसाइड किए कि कुछ ज़मीन, कुछ खेत को बेच दिया जाए ताकि तुमको पढ़ने का वहाँ खर्चा निकल सके। लेकिन इस डिसीजन का परिवार वाले, रिश्तेदार काफ़ी विरोध किए कि यदि ज़मीन बिक गया और IIT नहीं किया तो ना ज़मीन रहेगा और ना ही इसका IIT रहेगा। तो फिर पापा उनको बोले ये बात कि यदि पढ़ लिख जाता है तो कुछ ना कुछ तो कर ही लेगा, यदि नॉलेज इसके पास होगा तो कुछ ना कुछ तो कर ही लेगा। फिर वो किसी तरह से अगेंस्ट जाकर परिवार के ज़मीन बेचे और मेरे को पटना भेज दिए पढ़ने के लिए। पटना के लोकल कोचिंग में एडमिशन लिए और एक लॉज में रूम लेकर रहना शुरू किए। लेकिन जैसे ही कोई बच्चा टेंथ क्लास में होता है, बहुत ही इनोसेंट होता है, और घर से जब पहली बार दूर जाता है तो उसको समस्या होना शुरू होता है, बहुत अकेला जैसा फील करता है, क्योंकि एज बहुत कम होता है उस टाइम। तो उस समय कोई ना कोई इसको सहारा चाहिए, कोई भी दोस्त चाहिए उस टाइम, ताकि उसका जो अकेलापन है उसका दूर हो और अच्छा लगे थोड़ा। तो मैं भी वैसा ही किया, जब उस हॉस्टल में, उस लॉज में जो भी बच्चे रहते थे उनसे फ्रेंडशिप करना शुरू कर दिया। लेकिन वहाँ पे धीरे धीरे रहते रहते ये चीज़ पता चल गया कि यहाँ का सर्किल, यहाँ का माहौल बिल्कुल पढ़ाई वाला नहीं है, क्योंकि जितने भी सर्किल थे, सीनियर भी रहते थे उस हॉस्टल में, तो सब लोग cricket देखना, cricket खेलना, फिल्म देखना, घूमना फिरना, इसी में इन्वॉल्व रहते थे। पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं था। लेकिन चूंकि हम घर से बाहर गए थे, एक इतना अकेलापन लग रहा था कि वही अच्छा लगने लगा था, उन लोगों के साथ रहना, घूमना फिरना, और धीरे धीरे उसी इन्वायरमेंट में हम ढलना शुरू हो गए। और लगभग एक साल हम इस तरह से वेस्ट वेस्ट कर दिए, उसी में रह गए। लेकिन इसका रियलाइजेशन बिल्कुल हमको नहीं था अभी तक। अब अपने कोचिंग में एग्ज़ाम हुआ इलेवेंथ क्लास के एंड में, उसमें मेरा नंबर बहुत ही कम आया।
जो बच्चा टेंथ में इतना अच्छा था उसका मार्क्स इलेवेंथ में इतना कम हो गया, उस समय बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन फील हुआ कि हम इतना अच्छा थे, इतना ख़राब कैसे हो गया। फिर अब धीरे धीरे चूँकि एक साल बीत गया था पटना में, तो धीरे धीरे ब्रेन मेच्योर होना शुरू हो गया था। थोड़ा सा मेच्योर ब्रेन हुआ तो ये पता चल गया कि एक साल यहाँ जो रहे यही सबसे ज़्यादा डेंजरस है और हमारा जो ग्रुपिंग सर्किल है यही सबसे ज़्यादा हमको प्रॉब्लम क्रिएट किया है। तो वहाँ पे लॉज में माहौल अच्छा था नहीं पढ़ाई का, सब लोग मिलकर cricket का बात करते थे, फिर सुबह में cricket खेलने जाना है तो वो करना है, फिर जब भी, भी कोई मूवी आता था तो सब लोग मिलकर मूवी देखने जाना है, या फिर उस समय घर पे बनाया बुलाया जाता था वीसीपी या वीसीडी या बोलता था सीडी बोला जाता था टीवी, पैसा दे के कोई सब लोग मिलकर अपने रूम पे ही सीडी मंगा लेते थे और रूम पर देखते थे, पार्टी करते थे। तो इस तरह का जो माहौल था वहाँ, इसके कारण मेरा काफ़ी डिस्ट्रैक्शन हो गया और हमको मज़ा आने लगा, मूवी देखना, cricket खेलना, cricket में रहना, ये काफ़ी हमको अच्छा लगने लगा। और धीरे धीरे मेरा समय चला गया। जब इलेवेंथ क्लास का एंड हुआ तो हमारे कोचिंग में टेस्ट हुआ। जो लोग पढ़ रहे थे अच्छे से, दूसरे जगह से जो बिलोंग करते थे, वो लोग कुछ अच्छा नंबर लाए, लेकिन मेरा नंबर बहुत ही ख़राब आया। तब हमको लगा कि मेरा एक साल पूरा वेस्ट हो गया, क्योंकि टेंथ में बहुत अच्छे पढ़ने में थे, लेकिन इलेवेंथ में मेरा पूरा काम गड़बड़ हो गया, पढ़ाई सब ख़राब हो गया। तो फिर उसके बाद अब डिसाइड किए कि क्या करना है आगे। तो एक चीज़ तो पता चल गया था कि यदि हम उसी हॉस्टल में, उसी लॉज में रहते, उसी माहौल में, तो मेरा सिलेक्शन होता नहीं। और फ्रेंडशिप सब लोगों से इतना ज़्यादा हो गया था कि उसी शहर में यदि दूसरे जगह भी रहते तो सब लोग वहाँ भी मिलने आते। तो उसी समय हमारे कोचिंग में कुछ फ्रेंड लोग थे जो दिल्ली जाने का बात कर रहे थे कि चलो दिल्ली में फिटजी में एडमिशन लेंगे और वहीं पे पढ़ाई करेंगे, अच्छे से होता है। मेरे मन में भी आया कि यदि हम भी फिटजी में जाएँ तो एक कोचिंग भी अच्छा मिलेगा और माहौल से दूर होगा, पटना के माहौल से हम दूर थोड़ा हो जाएंगे तो और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। लेकिन इस बात को हम पापा से शेयर किए कि हमारे कोचिंग के कुछ लोग जाने वाले हैं दिल्ली पढ़ने के लिए फिटजी में, लेकिन वहाँ पैसा काफ़ी ज़्यादा है फ़ी। तो पापा बोले कि ठीक है हम सोचते हैं। एक दो दिन सोचने के बाद बोले कि कुछ और ज़मीन बेचते हैं, तुमको भेजते हैं। तो हमको उस समय बहुत ख़राब लगा, क्योंकि हम एक साल अच्छे से पढ़े होते तो आज ज़मीन बेचने का नौबत नहीं आता। लेकिन मेरा चूँकि एक साल वेस्ट हो गया था, लेकिन इसमें मेरा ज़्यादा गलती भी नहीं बोल सकते क्योंकि इमेच्योर ब्रेन था और अच्छे से डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि सही गलत क्या है। लेकिन अब धीरे धीरे ब्रेन मेच्योर होना शुरू हो गया था। तो फिर ठीक है, ज़मीन बेचा गया और हम दिल्ली चले गए। लेकिन इस प्रोसेस में तीन तीन से चार महीना लगभग निकल गया, क्योंकि ज़मीन कुछ तुरंत से बिकता नहीं है, कुछ तुरंत से पैसा नहीं आता है, तो दो से तीन महीना लगभग उसमें निकल गया। फिर दिल्ली गए और फिटजी में एडमिशन लिए और IIT दिल्ली के पास ही, IIT दिल्ली का जो कैंपस है उसके जस्ट पास में कटवरिया सराय है, वहाँ पे हम रूम लिए, हॉस्टल लिए पढ़ने के लिए। तो वहाँ पे हॉस्टल का माहौल काफ़ी अच्छा था, सब लोग काफ़ी सीरियस थे, पढ़ने वाले थे, तो लगा कि यहाँ पे तैयारी हो जाएगा। लेकिन मेरे पास चूँकि टाइम ज़्यादा था नहीं, मेरे पास एक एवरेज देखें तो छः महीना के आसपास ही टाइम था, उससे ज़्यादा समय था नहीं। लेकिन इतने कम टाइम में IIT एडवांस कैसे क्लियर करेंगे, ये बहुत टेंशन था, क्योंकि इलेवेंथ क्लास तो पूरा नहीं पढ़े थे। तो उसी कटवरिया सराय में IIT दिल्ली के चूँकि कैंपस नज़दीक था, तो IIT दिल्ली के एक सीनियर घूम रहे थे, तो पता चला मेरे को, तो बात करने गए उनसे कि कैसे हम तैयारी करें, चूँकि वो सीनियर थे, IIT क्वालिफाई कर चुके थे। तो वो बताए कि देखो तुम्हारा एम क्या है, A I triple E JEE main करना है कि एडवांस करना है। तो हम बोले कि मेरा एम एडवांस का है। तो बोले कि एडवांस करने के लिए कोई एक पेपर सुपर स्ट्रॉन्ग करो, यानी काफ़ी डेप्थ में जाके पढ़ाई करो। यदि जेईई मेन करना हो तो दो पेपर को स्ट्रॉन्ग करो। तो वो उनके अनुसार मेरे पास टाइम तो ज़्यादा था नहीं, छः महीना था, तो हम एक ही पेपर स्ट्रॉन्ग कर सकते थे, मेरे पास इतना टाइम था नहीं। तो चूंकि मेरा शुरू से ही फिजिक्स में थोड़ा इंटरेस्ट था, क्योंकि सोचने वाला सब्जेक्ट है, सोचने वाला सब्जेक्ट हमको अच्छा लगता है, जिसमें क्रिटिकल थिंकिंग थोड़ा सा लगता हो, तो हमको बहुत मज़ा आने लगा फिजिक्स में। तो फिजिक्स में और ज़्यादा हम समय दे दिए और केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में मेरा इंटरेस्ट थोड़ा कम था और धीरे धीरे उसको कम कर दिया और ज़्यादा हम फिजिक्स पे ही देने लगे, तो मज़ा आने लगा। फिर उसके बाद पूरे हॉस्टल में किसी को भी फिजिक्स में डाउट होता था एडवांस लेवल के क्वेश्चन में, तो हम सॉल्व कर ही दिया, लगभग 95% क्वेश्चन सॉल्व कर ही दिया करते थे। तो धीरे धीरे और कॉन्फिडेंस फिजिक्स में आ गया। अब एग्जाम आया तो सबसे पहले बोर्ड आया, तो 12th बोर्ड में मेरे 60% मार्क्स आए। तो 60% बहुत अच्छा मार्क्स इसलिए नहीं आया क्योंकि हम बोर्ड का तैयारी किए नहीं थे। फिर ए आई ट्रिपल ई, जिसे अब जेई मेन कहते हैं, पहले ए आई ट्रिपल ई कहते थे, उसमें मेरा रैंक आया 5656, यानी मोटा मोटी बोला जाए तो 5600 रैंक आया। उसके कुछ महीने बाद एडवांस का प्रिपरेशन करना था, तो एडवांस का प्रिपरेशन किए तो फिर से वही काम किए, अपना फिजिक्स को बहुत अच्छे से और फोकस किए और केमिस्ट्री मैथ में कट ऑफ पार करने पर पढ़ लिए थे, बस एक एक क्वेश्चन बनाने के लिए, ज़्यादा नहीं। तो एडवांस में मेरा रैंक आया IIT advance में 2600 आया, 2698 एक्चुअली में आया, लेकिन मोटा मोटी बोले तो 2600 आया। अब यहाँ पे जो लोग आप लोग IIT का तैयारी करते हैं और सोच रहे हैं कि ये कैसे हुआ, तो इसको बढ़िया से यहाँ समझिए। जेई मेन में मेरा रैंक था 5600 और एडवांस में रैंक था 2600, यानी कि हम अपने से 3000 बच्चे को पीछे किए और तब हम आगे आए। यानी मेरा रैंक था 5000, अब 2000 आया, यानी 3000 बच्चे को हम पीछे किए। तो ये कैसे हो सकता है कि जेई मेन में पीछे रैंक आता है और एडवांस में आगे आ जाता है? बिल्कुल होता है, आज के टाइम में भी हो रहा है। देखिए दोनों का पैटर्न को समझिए। जेई मेन लो लेवल का एग्जाम है, इतना टफ क्वेश्चन नहीं होता, लेकिन एडवांस बहुत ही हाई लेवल का एग्जाम है, उसमें कट ऑफ बहुत ही लो चला जाता है। यानी कि जिस पेपर में आपका 100% कमांड है उस पेपर को पूरा बनाकर आ जाते हैं तो आपका स्कोर ऊपर चला जाएगा। लेकिन जेई मेन में चूंकि क्वेश्चन आसान रहता है तो बहुत बच्चे होते हैं जो अच्छा स्कोर कर लेते हैं, लेकिन एडवांस में सब बच्चे स्कोर नहीं कर पाते क्योंकि काफ़ी टफ एग्जाम होता है। तो आप लोगों में से जिन लोगों का भी जेई मेन टारगेट यदि है तो दो पेपर यानी फिजिक्स केमिस्ट्री को एटलीस्ट बहुत अच्छा कर लीजिए, मैथ को एवरेज रखिए। और जिन लोगों का एडवांस का है तो एक पेपर तो अच्छा कीजिए ही, लेकिन मेरे ही रास्ते पे मत चलिए। मेरे रास्ते में प्रॉब्लम यही था कि हम केमिस्ट्री मैथ बिल्कुल नहीं पढ़ते, थोड़ा भी पढ़ते तो मेरा रैंक और अच्छा आ जाता। आप केमिस्ट्री मैथ्स में भी कुछ कुछ अच्छा सा ध्यान दीजिए, लेकिन एक पेपर तो सुपर कर ही लीजिए। आप एक पेपर सुपर करते हैं पक्का एडवांस आपका हो जाएगा। तो 2001 में IIT advance मेरा क्लियर हुआ और मेरा रैंक आया 2698। मैं अपने पापा को फ़ोन करके सबसे पहले बताया कि मेरा IIT में हो गया है। पापा बहुत खुश हुए और उनके मन में यही चल रहा था उस टाइम कि जो ज़मीन बेचे थे वो सारा फ्रूटफुल हो गया, रिजल्ट आ गया। फिर पूरे गांव के लोग बधाई देने लगे कि IIT हो गया। तब पापा और भी खुश हुए। ये सब देख के हमको बहुत ही अच्छा लग रहा था कि मेहनत की और रिजल्ट हो गया। फिर उसके बाद अब था कॉलेज लेने का बारी कि अब कॉलेज इस रैंक पे 2600 पे कौन सा कॉलेज लिया जाए। तो उस टाइम पता किए कि अलग-अलग कॉलेज में IIT में क्या-क्या ब्रांचेज अवेलेबल हैं, कौन सा ब्रांच का प्लेसमेंट ज़्यादा है। तो हमारे टाइम में सबसे ज़्यादा टॉप पे पेट्रोलियम ब्रांच चला करता था। ऐसे तो कंप्यूटर साइंस शुरू से चलता आ रहा है, लेकिन अभी के टाइम में कंप्यूटर काफ़ी आगे चला गया है। लेकिन हमारे टाइम में पेट्रोलियम ब्रांच भी था जिसमें काफ़ी ज़्यादा पैकेज और अच्छा प्लेसमेंट हुआ करता था। तो उसमें ISM धनबाद, जिसका नाम अभी IIT धनबाद है, उसमें मेरे को पेट्रोलियम ब्रांच मिल गया। और काफ़ी रिसर्च करने के बाद काफ़ी सीनियर से हम पूछे तो बोले पेट्रोलियम बेस्ट ब्रांच है IIT धनबाद का, उसको ले लो।
तो मैं IIT धनबाद में पेट्रोलियम ब्रांच में एडमिशन मेरा हो गया। कॉलेज गए और कॉलेज के लिए थोड़ा लोन का ज़रूरत था क्योंकि ज़मीन तो पहले ही बेच दिए थे, तो कॉलेज और ईजिली लोन मिल गया हमको। IIT के लिए लोन ईजिली बैंक से मिल जाता है, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होता। फिर कॉलेज ये कॉलेज का लाइफ शुरू हुआ और कॉलेज का लाइफ बहुत ही अच्छे से चलने लगा। फर्स्ट ईयर पूरा इंजॉय किए। वैसे तो पूरे कॉलेज में फ्रेंडशिप सभी लोग से था, लेकिन हम लोग तीन दोस्त काफ़ी खास थे, मैं, दीपक और शैलेश, बहुत ही क्लोज थे। एक ही रूम में हम लोग रहना, बातचीत करना, काफ़ी हम लोग मैच करते थे और तीनों को तीनों किसान परिवार से थे, तो इस तरह से एक मेंटली मेंटलिटी भी मैच करता था अपना, क्योंकि तीनों का तीनों गरीब थे, एक ही जैसे थे, सोच भी एक ही जैसा था, तो काफ़ी मेंटलिटी मैच करता था। तो हम लोग एक साथ फ्रेंडशिप हुआ और काफ़ी लंबा चला वो चीज़। फिर कॉलेज लाइफ अपना चार साल का बीटेक का दौरान सब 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 कंप्लीट हुआ। उसके बाद तीनों लोग को जॉब लगा, तीनों अपने अपने रास्ते पे चले गए। और मैं आपको ये बता दूं कि ये तीन दोस्त जो सपना देखे थे वो हम ही तीन लोग थे, मैं, शैलेश और दीपक, जो सपना देखे थे कि मुंबई से Goa जाएं अपनी कार से। जॉब के तीन साल बाद फिर से वापस हम लोग मुंबई में मिले और अपनी मर्सिडीज़ से मुंबई से Goa टूर पे गए। हालांकि हमारे जूनियर भी एक है जो साथ में था उस ट्रिप पे, और वो अभी माइक्रोसॉफ्ट न्यूयॉर्क में है, यूएसए में है। तो हम लोग ये तीनों का तीनों, चारों का चारों फ्रेंड मुंबई से Goa का ट्रिप पूरा किए और ये सपना पूरा किए, जो सपना बचपन में देखा करते थे हम लोग इनोसेंट फेज में, वो बाद में सपना ये पूरा हो गया। फिर वैसे तो जॉब बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन मेरा थोड़ा इंस्पिरेशन फिजिक्स पे ज़्यादा था, फिजिक्स को पढ़ाने समझाने में, क्योंकि शुरू से IIT टाइम से ही मेरा फिजिक्स बहुत अच्छा था और बच्चों को हमेशा टच में रहता था, फिजिक्स सिखाया करता था। तो मेरे को मन किया कि हम टीचिंग प्रोफेशन में जाएँ और बच्चों को हेल्प करें, फिजिक्स में हेल्प करें। तो फिर मैं IIT और नीट के लिए फिजिक्स पढ़ाना शुरू किया। तो धीरे धीरे देखे कि बच्चों को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है और उन बच्चों को अपने मंजिल तक पहुंचाने में जहां फिजिक्स में प्रॉब्लम था और जो मेरे को प्रॉब्लम फेस हुआ था वो प्रॉब्लम उनको दूर करना शुरू किया। कैसे मैं अपना फिजिक्स ठीक किया था, कैसे सोचने का थिंकिंग लेवल कैसा होना चाहिए फिजिक्स में, कैसे क्रिटिकल थिंकिंग करना चाहिए, ये सारा कुछ सिखाने लगे। और धीरे धीरे देखते गए तो रिजल्ट बढ़ना शुरू हो गया और IIT और नीट दोनों में सिलेक्शन काफ़ी बच्चे का होने लगा। तो इससे मेरे को काफ़ी सेटिस्फैक्शन होता है, क्योंकि जो बच्चे आते हैं उसमें मैं अपने आप को देखता हूँ, क्योंकि मेरे को भी दिक्कत था, मेरा दिक्कत सॉल्व हुआ, इन लोग का भी दिक्कत सॉल्व हो रहा है। वर्तमान समय में मेरा मोबाइल ऐप है ईजी फिजिक्स, उसके थ्रू हज़ारों बच्चों को नीट और जेई के लिए गाइड कर रहा हूँ और काफ़ी बच्चों को फ़ायदा हो रहा है। मेरा सपना है कि मैं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इसके थ्रू गाइड कर सकूँ और उनको फ़ायदा पहुँचा सकूँ, उनके रिजल्ट उनके मंजिल तक पहुँचने के लिए। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, good luck.